हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप लोग सभी? मैं उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे, है ना। तो और कैसे चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? सबसे पहली बात तो ये है कि आप लोगों की पढ़ाई है वो अच्छी चलनी चाहिए, क्योंकि अब आपके पास पूरे दिन भर सिर्फ पढ़ने का काम है। और प्लीज़ मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ आप लोग इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कीजिएगा। Don't waste your this critical time, okay. उसके बाद आपके स्कूल्स खुल जाएंगे, कोचिंग्स खुल जाएंगी, फिर ट्यूशन्स मिल खुल जाएंगे, टाइम नहीं लगेगा आपको पढ़ने का, रिवीजन करने का। तो प्लीज़ आपका जो पीछे का बैकअप है, लोग आप लोग पढ़ा हुआ है ना, पीछे का जो भी चीज़ें पेंडिंग है, प्लीज़ आप उनको अच्छे से रिवाइज करते रहिए। और जैसे कि मैं बता चुका हूँ काफ़ी बार, please don't forget to make the short notes, है ना। जो दो दो पेजेस में शॉर्ट नोट्स आपको बनाने को बोल रखा है, प्लीज़ आप वो हर चैप्टर्स के बना लीजिए। अगर पीछे कुछ चैप्टर्स के पेंडिंग हैं अभी भी, तो आप उन चैप्टर्स के भी शॉर्ट नोट्स बना के रख लीजिएगा। And share these short notes to, आप उनकी हेल्प कीजिए बच्चों, अपने जूनियर्स की हेल्प कीजिए। आप उनको ग्रुप में मेरे पास भी सेंड कर सकते हो, ठीक है। आप टेलीग्राम पर जो हमारा ऐप है, है ना, सॉरी टेलीग्राम पे जो हमारा ग्रुप है वो INFERO CLASSES स्टूडेंट्स कम्युनिटी करके, INFERO CLASSES स्टूडेंट्स कम्युनिटी, वहाँ पर भी आप शेयर कर सकते हो। आप मेरे पास व्हाट्सएप पे भी शेयर कर सकते हो, आप कहीं पर भी। बट प्लीज़ आप लोग अपने नोट्स को अपने जूनियर से हेल्प कीजिए। कोशिश कीजिए किसी बच्चे को समझाओ, है ना। किसी अगर छोटे बच्चे को समझाओगे तो आपके कॉन्सेप्ट और क्लियर होंगे, ठीक है। तो प्लीज़ ऐसा कभी मत सोचना कि मैं उसको क्यों पढ़ाऊँ, उसको समझाऊँ। आप ऑनलाइन तो जैसे कि जूम पर, मीट पर, व्हाट्सएप वीडियो कॉलिंग पर भी आप अपने जूनियर्स की हेल्प कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि घर जाकर ही हेल्प करो, ठीक है, इस कोरोना टाइम पे ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। तो please don't forget to make the short notes of every each and every chapter. So हम चलते हैं अपने वापस अपने इक्वेशन ऑफ CONIC SECTION के ऊपर, और जिसकी इक्वेशन आपके पास ये देखने को मिल रही है। ये इक्वेशन, अब मैं बात करता हूँ कि ये इक्वेशन क्या-क्या दे सकती है। ये इक्वेशन हमारे पास इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन भी दे सकती है, और हमारे पास सर्कल की भी हो सकती है, पैराबोला की भी हो सकती है, एलिप्स की भी और हाइपरबोला की भी। डिपेंड करते हैं कि आपके पास जो A B C F G H ये जो कॉन्स्टेंट्स हैं ये क्या लिखे हुए हैं। यस, ये आपके पास जो A B C F G H हैं ये क्या लिखे हुए हैं, दैट इज द इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहली बात कि आपके पास ये जो इक्वेशन है एक CONIC SECTION की है, तो हमारे पास एक CONIC SECTION की जो इक्वेशन होती है वो कौन से डिग्री की होती है, सेकेंड डिग्री की। आपके पास क्वेश्चन आएगा कि CONIC SECTION कौन से डिग्री की इक्वेशन होती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, क्या बोलेंगे आप, सेकंड डिग्री की इक्वेशन होती है। ठीक है जी, पहला क्वेश्चन। उसके बाद लेकिन ये क्वेश्चन आपके आई I T JEE में नहीं आएगा ना, बाकी छोटे मोटे जगह पे आता आ सकता है, ठीक है। तो बोले ठीक है, अगर आपके पास ये है तो आपके पास पहली चीज़ तो आपने पढ़ रखी है कि अगर मेरे पास ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा, अगर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा तो हमारे पास क्या होगा, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा तो हमारे पास जो डिटर्मिनेंट होगा कॉन्स्टेंट्स का डिटर्मिनेंट, और डिटर्मिनेंट डिनोट कैसे करते हैं? डिटर्मिनेंट को डिनोट करते हैं हम छोटे ट्रायंगल से, उसको जीरो के इक्वल होना पड़ेगा, और जीरो के इक्वल होना पड़ेगा तो डिटर्मिनेंट क्या था मेरे पास, मैंने आपको एक ट्रिक बता रखी है, मतलब कैसे आप ऑब्वियसली बात है डिटर्मिनेंट को डिनोट करते हो दो इस तरीके साइज से, ए बी सी, क्योंकि हमारे पास कॉन्स्टेंट्स कौन कौन है, देखो ए रहा, बी रहा, सी रहा, एफ रहा, जी रहा, एच रहा। तो ए लिखेंगे यहाँ पर, बी लिखेंगे यहाँ पर, सी लिखेंगे यहाँ पर। अब A B C D E F G H, तो फिर एफ आएगा ना पहले, A B C D E F G H, तो पहले एफ आएगा, तो ए बी सी और सी के बाद स्टार्ट कर दीजिए एफ को लिखना एफ, और फिर जी और फिर एच, और फिर बना दीजिए सिमेट्रिक। तो सिमेट्रिक मतलब एच यहाँ पर है तो यहाँ पर आ जाएगा, जी यहाँ पर है तो यहाँ पर आ जाएगा, और एफ यहाँ पर है तो यहाँ पर आ जाएगा। अगर इन कॉन्स्टेंट्स के डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो आती है देन डेफिनेटली हमारे पास ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बनेगी, पेयर की, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की, और जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। लेकिन एक बात बताओ, अगर डिटर्मिनेंट हमारे पास जीरो के इक्वल आता है, क्या कोई और केस नहीं बन सकता क्या, है ना? जैसे कि, अ, जो लाइंस हैं वो इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं, कोइंसिडेंट लाइंस हैं, कुछ इस तरीके से लाइंस हैं। तो हम डिटर्मिनेंट में जीरो के अंदर भी जो भी पॉसिबल केसेस बन सकते हैं वो सब पे पढ़ेंगे और बाकी चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, तो पहली चीज़, आपके पास अगर यहाँ से x की वैल्यू निकालने को बोलूं तो x की वैल्यू कैसे निकाल सकते हो आप, भाई क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या होता था मेरे पास, हमने ऐसे क्वेश्चंस बहुत किए हैं, अपने प्लीज प्रीवियस नोट्स खोल लीजिएगा, आपने बहुत सारी चीज़ें खोली हुई हैं। बोला x is equal to, बोला x is equal to बाद में करेंगे, पहले आप इक्वेशन लिख लीजिए। एक काम करते हैं, x के टर्म में लिख देते हैं, मतलब कैसे लिखेंगे पता है, ए एक्स स्क्वायर। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखनी है तो भैया ए तो कांस्टेंट हो गया ना मेरे पास, अब मुझे वो सारी टर्म लिखनी है जहां पर एक्स वाले, एक्स वाले कोएफिशिएंट्स, जैसे एक्स यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक्स कॉमन निकाल दीजिए, क्या बचेगा टू एच वाई, तो टू एच वाई प्लस और एक्स वाले टर्म ये रही तो टू जी, बस बाकी कौन कौन बच गया वो सब किसका काम करेगा, कांस्टेंट का काम करेगा, कांस्टेंट का। कांस्टेंट कौन कौन, बी वाई स्क्वायर और टू एफ वाई प्लस में सी। तो this is your quadratic equation. मतलब हमने CONIC SECTION की इक्वेशन को हमने क्वाड्रेटिक फॉर्म में लिखा और यहाँ से मैं एक्स की वैल्यू निकाल सकता हूँ बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो जैसे ही आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से निकालोगे तो कैसे निकालोगे, minus B plus minus four A C upon में टू ए। इसको मैं कैपिटल कर देता हूँ ना, ताकि कंफ्यूजन ना हो। बी कौन है, ये रहा ए, ये रहा बी और ये रहा सी। यहाँ पे वैल्यू डालिएगा क्या कर रहा हूँ मैं, क्या कर रहा हूँ सर, क्या कर रहे हो आप? B square minus four A C होता है ना, तो minus x plus minus root d upon में टू ए है ना, तो आप यहाँ पे बी की वैल्यू डाल सकते हो आराम से। यस, तो माइनस का टू एच वाई प्लस में two g plus minus root में डी, और यहाँ पे जब डिस्क्रिमिनेंट डालेंगे आप, इधर हमारे पास ट्राईपोड है भाई, हम ट्राईपोड को यूँ यूँ करके घुमा सकते हैं, है ना, कोई दिक्कत नहीं। इधर देखिएगा बी स्क्वायर, इसका स्क्वायर, ओहो हो काफ़ी लंबा चौड़ा खुलेगा, आप लोग खोलते रहिएगा। B square minus four, A की वैल्यू तो ये अच्छी बात है, ए की वैल्यू ए ही है, और सी की वैल्यू क्या है मेरे पास, ये है, ये है। समझ में नहीं आ रहा टेंशन मत लेना। B square minus four C लिखा है, बी स्क्वायर, बी इसका स्क्वायर माइनस फोर ए और ये लिखा है सी, है ना, सी पूरा का पूरा हो गया ना ये, उसको मल्टीप्लाई लिखा, वो हमारे पास B y square plus two F y plus c है। तो जब आप यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालोगे तो हमारे पास वो कंप्लीट स्क्वायर आपके पास बनकर, जो स्क्वायर रूट है, ये स्क्वायर रूट बना हुआ है, ये सिंप्लीफाई हो जाएगा, do not don't worry. ये हमारे पास एक कंप्लीट स्क्वायर बनेगा और जैसे स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा और हमारे पास कोई ना कोई एक्स की वैल्यू निकल कर आ जाएगी, एक्स की वैल्यू कोई ना कोई निकल कर आ जाएगी। और अगर आपको ये सब चीज़ें पता है और अगर स्ट्रेट लाइन बन रही है तो आप खुद से सोच सकते हो, क्योंकि आपने क्लास टेंथ में क्वाड्रेटिक फॉर्मूला चैप्टर अच्छे से पढ़ रखा है। अगर यहाँ पे कोई ना कोई वैल्यू निकल कर आई, मतलब ये जो वैल्यू निकल कर आ रही है जिसको हम डी बोलते हैं, अगर डी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आ रही है, अगर डी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आ रही है, मतलब आपके पास दो अलग अलग वैल्यूज बनेंगी, मतलब लाइंस हमारे पास दो जगह से दो real roots, different real roots निकल कर आएंगे, है ना। और अगर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू जीरो निकल कर आ गई तो हमारे पास एक ही रूट, एक ही रूट निकल कर आएगा, और अगर डी की वैल्यू लेस देन जीरो आ गई तो हमारे पास कोई भी रियल रूट नहीं निकलेगा। ये चीज़ें पढ़ चुके हैं, बोला ठीक है। तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से हम यहाँ से एक्स जीरो निकाल सकते हैं, यहाँ से हम डिटर्मिनेंट सोल्व करके ये पता कर सकते हैं कि ये इक्वेशन कहीं स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन तो नहीं। तो हम कभी भी क्वेश्चन आएगा तो हम सबसे पहले डिटर्मिनेंट निकालेंगे। डिटर्मिनेंट नोट, ये डिस्क्रिमिनेंट है, ये डिटर्मिनेंट है। तो बोला ठीक है, हम अपना डिटर्मिनेंट निकाल देंगे, और जैसे डिटर्मिनेंट निकाल देंगे तो हमारे पास कुछ पॉसिबल केसेस बनेंगे। अब कुछ पॉसिबल केस बनेंगे, इसको पहले लिख लीजिएगा, है ना, मैं इसको मिटा दे रहा हूँ। हमारे पास कुछ पॉसिबल केस बनेंगे और वो केस कौन कौन से बनेंगे और कैसे कैसे बनेंगे वो देख लेते हैं। अब एक बात बताओ, अगर मेरे पास डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो निकल कर आती है, सुनो मेरी बात, केस नंबर वन, मैं पहले वो केस लिख देता हूं जहां पे मेरे पास डिटर्मिनेंट है वो जीरो के इक्वल निकल कर आ रहा है, जहां पे मेरे पास डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल निकल कर आ रहा है। याद कीजिए वो दिन जब हमने, पहले तो मैं एक चीज बता देता हूं, टेंजेंट थीटा करके हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था।
Tangent theta is equal to twice of root में h square minus a b upon में ए प्लस बी, है ना, कुछ ऐसा पढ़ा था, ट्वाइस ऑफ रूट में h square minus a b upon में ए प्लस बी। और अगर यहाँ पे मेरे पास h square minus a b की वैल्यू जीरो आ गई तो टेंजेंट थीटा कितना बन जाएगा मेरे पास, जीरो बन जाएगा। मैं क्या कह रहा हूँ, डिटर्मिनेंट जीरो है, मतलब ये तो पता चल गया कि हमारे पास ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस बन रही है, लेकिन हम एक बार प्रीवियस क्लासेस भी रिवाइज कर लेते हैं। मैं इन चीज़ों को पहले डिस्कस कर चुका हूँ, बट फिर भी अगर ये है और h square minus a b is equal to zero आया तो आप एक बार देखो ना भाई, अगर ये जीरो के इक्वल निकल कर आ रहा है, अगर ये जीरो के इक्वल निकल कर आ गया तो tangent theta is equal to zero, मतलब दो लाइंस के बीच में कोई भी एंगल नहीं है, और दो लाइंस के बीच में अगर कोई भी एंगल नहीं है, अगर दोनों लाइंस के बीच में जीरो डिग्री एंगल है तो वो लाइंस कैसे बनने वाली है मेरे पास, pair of coincident lines, pair of coincident lines बनने वाली है, क्योंकि आपने h square minus a b की वैल्यू क्या बना दी है, जीरो। और अगर मेरे पास एच स्क्वायर माइनस अगर डिटर्मिनेंट जीरो है, ये तो पता है कि लाइंस बनेंगी स्ट्रेट लाइंस पेयर, है ना, और h square minus a b की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो बनती है, मतलब वो रूट में जो टर्म लिखी हुई है वो पॉजिटिव बन रही है भाई, जो रूट में जो टर्म बन रही है h square minus a b वो पॉजिटिव है, और अगर वो पॉजिटिव है तो डेफिनेटली कोई ना कोई एंगल निकलेगा मेरे पास, क्योंकि रूट में कॉम्प्लेक्स नंबर तो बन नहीं रहा और कोई ना कोई एंगल निकलेगा, चाहे निकले पचास डिग्री, साठ डिग्री, सत्तर, अस्सी, नब्बे। तो भैया दो लाइंस, एक लाइन ही जा रही, एक लाइन ही जा रही, और दो लाइन के बीच में एंगल बना हुआ है, तो मतलब वो लाइन कहीं ना कहीं करेंगी कट, और जिसको हम बोलते हैं इंटरसेक्ट। तो हमारे पास जो लाइंस बनेंगी वो कैसे बनेंगी, पेयर ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइंस, है ना, pair of, pair of intersecting lines. अगर मेरे पास डिस्क्रिमिनेंट जीरो है और लेट से मेरे पास h square minus a b की वैल्यू लेस देन जीरो आ गई, आप एक खुद सोच के देखो कि मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है। अगर आपके पास एच ये जो वैल्यू है ये लेस देन जीरो आ गई, लेस देन जीरो मतलब what do you mean by less than zero, मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर, क्योंकि यहाँ पे क्या बन गया मेरे पास, डी की वैल्यू लेस देन जीरो है ना, रूट में नेगेटिव आ गया, रूट में नेगेटिव मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर, तो टेंजेंट थीटा मेरे पास क्या निकलेगा, क्वेश्चन निकलेगा, मतलब कोई एंगल लाइंस ऐसी बन ही नहीं सकती ना हमारे पास, मतलब कि आपको मैं अगर क्या बात करूं कि वो दोनों लाइंस हमारे पास ना तो कट करेंगी, ठीक है, तो हमारे पास CONIC SECTION की भाषा में अगर मैं बात करूं तो हमें सिर्फ और सिर्फ एक क्या दे देगा, एक वो एक पॉइंट दे देगा, एक पॉइंट मिलेगा CONIC SECTION के। जब CONIC SECTION पढ़ाया था फर्स्ट क्लास में, तो हमारे पास जो CONIC SECTION, हमारे पास एक डमरू सा बना था।
हम्म, ये, ये, ये पॉइंट, ये लाइंस हमारे पास इसके ऊपर कोइंसिडेंट्स, तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट निकल कर आएगा, हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट निकल कर आएगा, इसके अलावा कुछ नहीं बनेगा। तो लाइंस इंटरसेक्टिंग होगी या कोइंसिडेंट लाइंस होंगी या फिर हमारे पास एक पॉइंट बनकर आएगा। बोला ठीक है। तो अब मैं बात कर लेता हूँ कुछ दो सेक्शंस की। पहले आप प्लीज़ इस वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कीजिएगा। मतलब दो लाइंस हमारे पास एक पॉइंट दे देंगी बस, ठीक है। आप इसको पहले पॉज कीजिए क्योंकि ये चीज़ें बड़ी काम आने वाली है, आपको ये चीज़ दिया रहेगा और इसके बाद आपको काफ़ी चीज़ सोल्व करनी पड़ेगी क्योंकि आप A B C F G H निकाल दोगे आराम से, उसके बाद हमारा क्वेश्चन शुरू होगा। मैं आपको कोई भी क्वेश्चन दे दूंगा, कोई भी क्वेश्चन इक्वेशन लिख के, और आपसे पूछूंगा, ऑप्शन दे दूंगा, it is a pair of straight line which are intersecting, it is equation of hyperbola, it is equation of ellipse, it is equation of parabola, बताओ which one is correct. तो उसके लिए आपको ये सारी बातें पता होनी ज़रूरी है, ठीक है। उसके लिए आपको ये सब बातें पता होनी ज़रूरी है। तो हमारे पास एक केस तो हो गया, लेकिन ये जो तीनों केस लिखे हैं, है ना, ये जो तीनों केसेस लिखे हैं इसके अंदर पता है एक बात होनी ज़रूरी है, जो degenerate conic is created when the fixed point lie on the fixed line. क्या बोल रहा हूँ पता आपको मैं इस बात का मतलब? जो ये लाइन बोली है इसका मतलब पता है क्या, कि आपके पास ये जो तीनों इक्वेशन लिखी थी ये हमारे पास डीजनरेट CONIC SECTIONS बनेंगे। देखो दो सेक्शंस होते हैं मेरे पास, एक होता है डीजनरेट CONIC SECTION, एक होता है नॉन डीजनरेट CONIC SECTIONS। मतलब समझ लो एक बार आप, जैसे कि आपके पास, और मैंने दोनों बातों को डिस्कस किया था क्लास के अंदर, अगर ये मेरे पास एक CONIC SECTION है, है ना, इसी तो यही तो ये जो पैराबोला एलिप्स हाइपरबोला बने थे उनकी स्टार्टिंग यहीं से तो हुई थी। थोड़ा डायग्राम अच्छे से बना लीजिए, उन सबकी कहानी इसी से शुरू हुई थी। ये पैराबोला एलिप्स हाइपरबोला जितने भी चीज़ें बन रही थी, अरे हाँ या ना। अब अगर मैं प्लेन को यहां से कट करता था, यहां से कट करता था तो सर्कल बनता था, पैराबोला बनता था, हाइपरबोला बनता था, एलिप्स बनता था ना, सर्कल एलिप्स पैराबोला हाइपरबोला, यहां से हाइपरबोला, सब कुछ पढ़ चुके हो आप। लेकिन अगर देखो ये CONIC SECTION का वर्टेक्स है, ये CONIC SECTION का वर्टेक्स है, और अगर आपने वर्टेक्स से पास किया तो एक पॉइंट बनेगा, और वो पॉइंट ही मेरे पास अभी वो पॉइंट दिखाया था। और अगर मैंने एक इस CONIC SECTION को बिल्कुल इस लाइन के थ्रू से काटा तो हमारे पास एक अलग लाइंस बनेगी यहां से और यहां से हमारे पास, ठीक है। तो हमारे पास कोइंसिडेंट लाइन बन जाएंगी। और अगर मैंने हल्का सा यहां से कट किया, मतलब वर्टेक्स से पास होते हुए कुछ अलग उधर से कट किया, तो याद कीजिए मैंने एक पेज फाड़कर एक डायग्राम बनाया था जो कुछ ऐसे करके बना था कुछ, तो हमारे पास इंटरसेक्टिंग लाइंस बनी थी। तो मैंने जो अभी अभी बात की CONIC SECTION के अंदर लाइंस की, वो कुछ इस तरीके से बात बनी थी। यहां से कट करते हुए जाएगा वर्टेक्स से पास करते हुए जाएगा जो भी CONIC SECTION, उसको हम डीजनरेट CONIC SECTION कहते हैं। जैसे कि मैंने प्लेन को यहाँ से काटा, मैंने प्लेन को यहाँ से काटा और मैंने प्लेन को यहाँ से काटा, उनको हम बोलते हैं डीजनरेट CONIC SECTION, ठीक है। उसके अंदर वर्टेक्स, ये जो वर्टेक्स है ये वर्टेक्स आ जाएगा। लेकिन अगर मैं CONIC SECTION को वर्टेक्स से ना काटूं, अगर मैं इस CONIC SECTION को वर्टेक्स से ना काटूं, यहाँ से काट दूँ, क्या ये वर्टेक्स से कटा गया? वर्टेक्स कहाँ पर है? यहाँ पर। ये पॉइंट कहाँ से कटा? यहाँ से कटा। तो ये हमारे पास कौन सा सेक्शन बन गया? नॉन डीजनरेट CONIC SECTION। और यहीं से ही हमारे पास चार चीजें निकल कर आई थी, सर्कल, पैराबोला, इलिप्स और हाइपरबोला। तो खोपड़ी में घुसी बात क्या कह रहा हूँ, ठीक है जी, ठीक है ना, ये डीजनरेट CONIC SECTION है। कोई भी आपसे बोल दे कि डीजनरेट CONIC SECTION से आपको क्या मिलता है, बोल देना डीजनरेट CONIC SECTION, vertex से एक ऐसा प्लेन जो वर्टेक्स से पास होते हुए जाएगा और उस चीज से हमें या तो एक बिंदु या एक रेखा या फिर दो एक दूसरे को काटती हुई रेखा, इंटरसेक्टिंग लाइंस, कोइंसिडेंट लाइंस या एक पॉइंट हमें चीज मिलने वाली है। और अगर मेरे पास नॉन डीजनरेट CONIC SECTION है तो मेरे पास सर्कल, पैराबोला, एलिप्स और हाइपरबोला मिलने वाला है, ठीक है जी। बोला ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो बोला मैंने आपको एक लाइन बोली कि degenerate conic is created when the fixed point lies on the fixed line. जो हमारे पास फिक्स्ड पॉइंट है, अगर वो फिक्स्ड लाइन पर ही है तो हमारे पास डीजनरेट CONIC SECTION बनेगा। आप इस बात को लिख लीजिए, लिखना तो बस समझने की जरूरत नहीं है ज़्यादा। Degenerate conic section is created, degenerate conic section बन जाएगा व्हेन द फिक्स्ड पॉइंट, जो आपका फिक्स्ड पॉइंट है, lies on the fixed line, ठीक है। तो अब ये बात तो मुझे पता चल गया कि भाई अगर लाइंस इधर से पास होंगी डीजनरेट CONIC SECTION के अंदर, तो डीजनरेट CONIC SECTION में तो हमारे पास लाइंस ही बनेंगी। अब वो लाइंस या तो इंटरसेक्टिंग लाइंस हो या कोइंसिडेंट लाइंस हो या पॉइंट हो, तो डेफिनेटली डिटर्मिनेंट जीरो होना पड़ेगा। डेफिनेटली डिटर्मिनेंट को जीरो के इक्वल होना पड़ेगा, यस। और अगर लाइन मेरे पास यहाँ से पास करते हुए जाएँगी तो हमारे पास ये चार चीजें बनेंगी और मेरे पास डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं होगा। यस, डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं होगा। और अगर डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं होगा तो क्या क्या होगा वो देख लेते हैं हम, ठीक है। तो अब मैं बात करूँगा इसकी। अभी जो थोड़ी देर पहले मैंने दो तीन बातें लिखी थी, H square minus A B is equal to zero, greater than zero, less than zero, वो हमने इसकी बात की थी डीजनरेट CONIC SECTION की, ठीक है। प्लीज़ मैच ही तो नहीं हो रहा ना, मतलब कि सबको समझ में आ रहा है ना। प्लीज़ आप वीडियो को रिमाइंड करके देख लीजिए पिछले दस मिनट, बड़ी काम की बातें बोली मैंने आपको, है ना।
चलो now I am talking about degenerate, non degenerate, sorry non degenerate, और जहाँ पे डिटर्मिनेंट क्या है मेरे पास नॉट इक्वल टू जीरो। तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ हो सकती है वो देख लेते हैं। तब तक पहले आप वीडियो को पॉज कीजिए और सुंदर सुंदर अपने उत्तर पुस्तिका में लिखें, <laughs> है ना। देखो पढ़ाई को ना कभी बोरियत तरीके से मत लेना, थोड़ा इंटरेस्टिंग वे में लेना, वरना पढ़ाई ऐसा बोरियत लगने लग जाएगा कभी कभी बच्चों को कि अरे यार एक घंटे का लेक्चर है कैसे ख़त्म होगा। नहीं, इंटरेस्टिंग वे में देखो, एक घंटे का दो दो घंटे का लेक्चर भी आपको ऐसे ऐसे लेक्चर्स बनते हैं, अ, जब इंटरेस्ट बनता है तो दो घंटे छोड़ो तीन तीन घंटे भी लगातार हम देख सकते हैं। बस दिक्कत ही नाकों की होती है क्योंकि ऑनलाइन लेक्चर्स में ये आँख भूल जाती है, है ना, ऑनलाइन लेक्चर्स में नाकों की प्रॉब्लम होती है। चलो तो प्लीज़ अपना कंसंट्रेशन बनाए रखिए, मैं इसको मिटाकर आगे चल लेता हूँ अब हम। तो डीजनरेट एंड नॉन डीजनरेट, तो अगर मेरे पास डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं होता तो क्या होगा? अब मेरी बात सुनो, तो अगर ये सब बातें तो आप देख भी चुके हो, याद करो सर्कल की इक्वेशन कैसे होती थी। सर्कल की इक्वेशन, तो बोला सर्कल की इक्वेशन में मेरे पास अगर मैं सिंपल सी बात करूँ तो x square plus y square is equal to r square कुछ आता था। मतलब क्या मैं कह दूँ कि यहाँ पे मेरे पास एक्स वाई वाली सर्कल जब चैप्टर पढ़ा था लास्ट क्लास में मैंने बताया था कि सर्कल में कभी भी एक्स वाई वाली टर्म नहीं आएँगी, बाकी एक्स वाली और वाई वाली टर्म्स आपको दिख जाएँगी, बट ये वाली टर्म कभी नहीं दिखेगी। बोला यस, बोला अगर प्लीज फोकस बनाए रखिए, कैमरा कैमरा प्लीज फोकस बनाए रखिए, बच्चों को बड़ी दिक्कत होती है। <laughs> एक्चुअली पता नहीं क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, मैंने इसको लॉक कर दिया, शायद अब काम करेगा, मैंने स्क्रीन लॉक कर दिया। तो अगर सर्कल में एक्स वाई वाली टर्म नहीं होती तो भैया एक्स वाई वाली टर्म नहीं होगी तो एच को जीरो होना पड़ेगा। बोले यस, सर्कल की इक्वेशन को पहचानने का पहला पहला तरीका कि आप h is equal to zero कर दीजिए और हमेशा सर्कल में एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट इक्वल रहेगा, तो भैया a is equal to b होना ही पड़ेगा। ये हमारे पास एक ब्यूटीफुल सर्कल इक्वेशन बन जाएगी। ये तीन चीजें हैं तो डेफिनेटली सर्कल ही बनेगा। यस, पकड़ में आ गई बातें। बोला अगर मैं बात करूँ पैराबोला, पैराबोला तो भैया डिटर्मिनेंट को तो जीरो के इक्वल नहीं होना ना, डिटर्मिनेंट को तो जीरो के इक्वल नहीं होना। और याद कीजिएगा इसेंट्रिसिटी जो हमारे पास पैराबोला है, है ना, अगर मैं पैराबोला की बात करता हूँ और पैराबोला में हमारे पास इसेंट्रिसिटी की वैल्यू कितनी होती है वन, तो आप याद रखिएगा एक बात, h square minus a b, जो आपके पास मेन चीज़ यही है कि h square minus a b की वैल्यू अगर जीरो के इक्वल आती है है ना। H square minus A B की वैल्यू अगर इक्वल टू जीरो आ जाती है इसको सिंप्लीफाई करने के बाद, तो डेफिनेटली वो हमारे पास पैराबोलिक इक्वेशन ही बनेगी। आपको चीज़ें याद रखनी है बस, है ना। थर्ड, अगर डिटर्मिनेंट नॉन, ऑब्वियसली बात है किस, हम किसकी बात कर रहे हैं, नॉन डिजनरेट CONIC SECTION की, तो नॉन डिजनरेट CONIC SECTION में ही सारी चीजें बनेंगी। ये, ये तो उसके अंदर तो डिटर्मिनेंट जीरो हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता कदापि नहीं। तो अगर डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है तो H square minus A B, मैं अगर बात करूँ इलिप्स की, मैं अगर बात करूँ इलिप्स की, तो इलिप्स में हमारे पास क्या होगा, इलिप्स में मेरे पास eccentricity should be less than one. जैसे यहाँ पे लेस देन है ना, उस लेस देन को यहाँ पे याद रख लीजिए, सिंपल सी बात है। क्या कि एच स्क्वायर माइनस में A B less than zero कर दीजिए, सिंपल। हाँ, यहाँ पे लेस देन तो यहाँ पे लेस देन, याद रखने का तरीका है, वहाँ पे भी छोटा, यहाँ पे भी छोटा, छोटा छोटा छोटा, ये पैराबोला बन जाएगा, ये इलिप्स बन जाएगा। फिर हम बात किसकी करेंगे, अपनी हाइपरबोला की। जब यहाँ पे इलिप्स में हमने ये याद कर लिया तो हाइपरबोला में क्या याद करना अपने को, हाइपरबोला में याद करना है कि इसेंट्रिसिटी की वैल्यू एक से बड़ी, तो यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि डिटरमिनेंट जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, H square minus A B हमारे पास बड़ा होना चाहिए जीरो से, बड़ा होना चाहिए जीरो से। एक चीज़ और बची, बोला क्या, हमने एक चीज़ और पढ़ी थी क्या, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला में हमें सिर्फ एक बात और याद रखनी है। पहली बात, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला में इसेंट्रिसिटी की वैल्यू क्या होती है, एक छोटी या एक से बड़ी? छोटी तो हो नहीं सकती ना, छोटी तो हो नहीं सकती ना, एक से बड़ी होगी, ऑब्वियस सी बात है। तो बोला क्या हो जाएगा मेरे पास, डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल तो होता नहीं है, और H square minus A B है उसको तो होना ही होना पड़ेगा, लेकिन साथ में एक चीज़ और होनी पड़ेगी। अब पता है क्या, A plus B should be equal to zero. अगर ये चीज़ साथ साथ सेटिस्फाई कर जा रही है, A plus B is equal to में ज़ीरो हो जा रहा है, तो डेफिनेटली मेरे पास, लेकिन ध्यान रहे ये जो ए बी लिख रहा हूँ ना, वो ये ए बी सी है, ऐसे मत कर देना x square upon A square minus y square upon B square is equal to something something, A और बी स्क्वायर जीरो बना दो, भाई नहीं, वो अलग चीज़ है, बात समझो, वो एक अलग चीज़ है। मैं यहाँ पर जो ए बी एच ले रहा हूँ, एच ए बी ले रहा हूँ, वो यहाँ पे है, तो आपको याद हो गया, फटाफट आ जाओ। अगर, क्योंकि सर्कल में तो हमारे पास एच वाली टर्म होती नहीं है, तो वो जीरो होना पड़ेगा, पहली चीज़। A O is equal to B होना पड़ेगा, सेकंड चीज़। H square minus A B अगर जीरो के इक्वल आ रहा है तो पैराबोला, छोटा आ रहा है जीरो से तो इलिप्स, बड़ा आ रहा है जीरो से तो हाइपरबोला, बड़ा आ रहा है जीरो से तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, लेकिन साथ में क्या रखना पड़ेगा, A plus B is equal to zero. अगर आपको ये चीज़ें पता हैं तो आप यकीन मानिए एनडीए के जितने भी क्वेश्चंस हैं आप यहाँ तक सिंपली इन छोटी छोटी चीज़ों से छोटे छोटे क्वेश्चंस हो जाएँगे। आईआईटी जेईई मेंस में भी छोटे छोटे क्वेश्चंस आएँगे, कोई भी क्वेश्चन लिख, लिख दी जाएगी और बोल दिया जाएगा पहले तो आप मुझे ये बता दो कि ये इक्वेशन किसकी है, और अगर आपने इक्वेशन निकाल दी तो उसके बाद तो आप डायरेक्ट्रिक्स, फोकस, लेटस रेक्टम, ये फलाना ढिमकाना सब निकाल दोगे।
खोपड़ी में घुस रही है बात, खोपड़ी में घुस रही है बात, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गई, तो जल्दी से आप इसको नोट कर लीजिएगा फटाफट, वीडियो को पॉज करके, काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें लिखी हुई हैं। अब हम, अब हम डिस्कस करेंगे क्या, हम डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। तो जल्दी से वीडियो को पॉज कीजिएगा जल्दी से और फटाफट लिख लीजिएगा, ठीक है। हम चलते हैं आगे, मैं वीडियो को पॉज करके मिटा देता हूँ। तो बड़ा ही सरल सवाल आया है ना, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि आपके पास एक पैराबोलिक इक्वेशन है, मतलब कि खुद ने दे दिया कि पैराबोलिक है, फाइंड ही नहीं करना। Find the value of P, ये फाइंड पी करना, पी कहां पर है, ये बैठा हुआ, P x square plus four x y plus y square plus P x plus three y plus two is equal to zero. अगर ये पैराबोलिक इक्वेशन है तो डिटरमिनेंट नॉन जीरो के इक्वल होगा और h square minus a b is equal to zero होना पड़ेगा। यस, आपके दिमाग में पता जानी चाहिए कि h square minus a b है ना, उसको जीरो के इक्वल होना पड़ेगा, मतलब अपने को निकालना ए बी एच। तो जरा बताना ए की वैल्यू कितनी है भाई और बी के लिए बता दो, एच के लिए बता दो। ए कौन होता है, x square coefficient, x square coefficient कौन है, पी। बी कौन है, वाई स्क्वायर कोफिशिएंट, और वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, कोफिशिएंट कितना है, वन। और एच का ध्यान से करना, एच को भाई ध्यान से करना। देखो एक्स वाई कोफिशिएंट होता है टू एच, तो टू एच की वैल्यू कितनी है मेरे पास, फोर, तो टू एच की वैल्यू कितनी है, फोर, तो एच की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास, टू। यहाँ पुट करो और मजे लो, एच स्क्वायर मतलब टू का square, A B, A B मतलब पी, तो मतलब P is equal to four, खत्म। अगर पी की वैल्यू फोर पुट कर देता हूँ, अगर पी की वैल्यू फोर पुट कर देता हूँ, देन डेफिनेटली मेरे पास एक ही क्या बनने वाला है, मेरे पास एक ये पैराबोलिक इक्वेशन बनने वाली है, पैराबोलिक इक्वेशन बनने वाली है। क्वेश्चन खत्म। चलो अब मैं खुद से मॉडिफाई कर देता हूँ। अगर लेट से मैंने पी की वैल्यू, मैंने पी की वैल्यू रख दी है थ्री, तो क्या बनेगा, मतलब पी के लिए क्या रख दिया आपने थ्री, तो h square minus a b, a b, तो एच स्क्वायर तो मेरे पास वही है, टू का स्क्वायर फोर, ए बी मतलब इसको मल्टीप्लाई करो थ्री वन जा थ्री, तो मेरे पास ये क्या बन जाता, four minus three is equal to one, one, और वन मेरे पास क्या है, ग्रेटर देन जीरो। मतलब अब जो इक्वेशन लिखी हुई है, पहले, पहले तो चेक करना डिटर्मिनेंट वो जीरो इक्वल नहीं होना चाहिए, और अगर मैंने बोल दिया कि मेरे पास डिटर्मिनेंट जीरो इक्वल नहीं आ रहा है, तो जीरो से बड़ी आ रही है, मतलब हमारे पास इसेंट्रिसिटी की वैल्यू एक से बड़ी होती है, तो क्या बनता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, हाइपरबोला बनता है, हाइपरबोला बन रहा है, हाइपरबोला बन रहा है। अब रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बन रहा है या नहीं बन रहा, उसके लिए चेक करो ए और बी की वैल्यू। क्या ए प्लस बी जीरो के इक्वल आ रहा है, क्या ए प्लस बी जीरो के इक्वल आ रहा है, ए प्लस बी जीरो के इक्वल नहीं आ रहा, क्योंकि तीन जमा एक चार के इक्वल आ रहा है, तीन जमा एक चार के इक्वल आ रहा है, है ना। तो हमारे पास ये क्या बन गया, हाइपरबोलिक इक्वेशन बन गई। समझ में आया कुछ, समझ में आ रही है बातें? तो ये तो सिंपल सिंपल बातें थी, ऐसे आप वैल्यूज पुट करके देख लेना कि कौन सा क्या बन रहा है। तो हमारे पास ये हाइपरबोला बन गया, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन चलो डिस्कस कर लेते हैं, तब तक आप वीडियो को पोस्ट करके नोट डाउन कीजिएगा। सो, आपके पास एक क्वेश्चन आया ब्यूटीफुल सा, क्या बोल रहा है, बोले curve described parametrically by, curve describe parameter, मतलब पैरामीटर की फॉर्म में दे रखा है भाई। क्या बोल रहे हैं, x is equal to T square plus T plus one और y is equal to T square minus T plus one. मतलब अगर आपके पास एक पैरामीटर की फॉर्म में दे रखा है तो पहले तो मुझे पैरामीट्रिक फॉर्म को हटाना पड़ेगा, है ना। तो पैरामीट्रिक फॉर्म को हटाए कैसे वो देख लेते हैं। अगर मैं x प्लस वाई और x माइनस वाई करके देख लेता हूँ, ठीक है, एक काम करते हैं ना, मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से t को हटाने की कोशिश करता हूँ। तो मैं एक काम दोनों को एक बार ऐड कर दे रहा हूँ। जैसे ही मैं इन दोनों को ऐड करूँगा तो x प्लस वाई, तो t square t square two t square, t से t कट गया और वन और वन टू बन गई इक्वेशन। अच्छा, अगर मैं x माइनस वाई करता हूँ तो मेरे पास टी स्क्वायर हट जाएगा। चलो देख लेते हैं। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं दोबारा लिख देता हूँ इक्वेशन को, दोबारा लिख देता हूँ, x is equal to T square plus T plus one और y is equal to T square minus T plus one. अगर मेरे पास x और y की टर्म में कोई इक्वेशन बन गई ना तो अपना काम खत्म, उसके बाद तो कुछ नहीं करना, हमें डिटरमिनेंट निकालना है, h निकालना है, ए बी निकालना है, काम खत्म हो जाएगा। लेकिन मेन दिक्कत है यहाँ तक ही बस हमारे पास टी स्क्वायर टी स्क्वायर कट जाएगा, ये प्लस हो जाएगा ना, तो टी टी टू टी और वन भी कट गया, अच्छी बात है चलो। तो मतलब टी की वैल्यू निकल कर आ गई मेरे पास x minus y by two. अगर टी की वैल्यू उठा के या तो यहाँ से टी की वैल्यू निकाल के इसमें डाल दो, या यहाँ से टी की वैल्यू उठा के इसमें डाल दो। जैसे टी की वैल्यू उठा के इसमें डालोगे तो कंप्लीट एक इक्वेशन मेरे पास बन जाएगी एक्स वाई की टर्म में। तो हमें सबसे पहला काम क्या करना था, ये करना था। जैसे टी को उठा के इसमें डालूंगा तो मेरे पास एक ब्यूटीफुल इक्वेशन बनेगी। तो x plus y is equal to two, T का स्क्वायर, टी का स्क्वायर मतलब x minus y by two का होल स्क्वायर। तो इस डायरेक्ट कर देता हूँ अब तो मैं, तो ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two x y, है ना, A square B square minus two A B, और टू का स्क्वायर फोर प्लस में टू, ये टू से टू कटा, टू से टू कटा, ऐसे। तो जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो हमारे पास बन जाएगी एक अपनी इक्वेशन, CONIC EQUATION। अब वो इक्वेशन स्ट्रेट लाइन की बनेगी। ऑप्शन सुन लो, ऑप्शन सुन लो, इसके क्या क्या ऑप्शन है। ऑप्शन थे मेरे पास pair of straight line, circle, ellipse, hyperbola, parabola, है ना, सब दे दिए इक्वेशन में। और पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन भी दे दी मैंने ऑप्शन में।
और चलो मैं बढ़ा देता हूँ क्वेश्चन। अगर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है तो मुझे बता दो इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी, कोइंसिडेंटल लाइंस होंगी या पॉइंट होगा, ठीक है, आप मुझे ये बता देना। चलो अब आ जाओ, तो यहाँ सोल्व करते हैं हम पहले तो। तो जब एल देखो यहाँ पे टू कट गया, हटा दो इसको, है ना, आप तो सिंप्लीफाई कर लेना कॉपी के अंदर। और यहाँ से टू कट करके मैंने यहाँ पे टू बच गया, यहाँ पे ले लूँगा एलसीएम। तो क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ, इसको पकड़ लो। तो x square plus y square minus two x y, है ना, ये टू टू से क्या बन जाएगा फोर, तो प्लस में फोर, और ये टू एलसीएम लिया था जो हमने, ये टू कहाँ चला गया इधर, तो is equal to two x plus two y, और ये इधर आ जाके क्या बन जाएगा minus two x minus two y is equal to में ज़ीरो। देखो आप लोग आराम से दो तीन स्टेप सोल्व करके पहुंच सकते हो तक, है ना, कोई बड़ी बात नहीं। और अगर गलती से कोई प्लस माइनस कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाए तो प्लीज़ बता देना, है ना, बड़ी बात नहीं है, हो सकती है, है ना। मैं दो तीन स्टेप डायरेक्ट कर रहा हूँ। तो पहले तो मैं सिंपल, मैं पहले इस इक्वेशन को अपने फॉर्म में लिखूंगा। तो पहले एक्स स्क्वायर वाली टर्म लिखी जाती है, फिर एक्स वाई वाली टर्म लिखी जाएंगी, फिर वाई स्क्वायर वाली टर्म, फिर टू एक्स वाली टर्म, फिर टू वाई वाली टर्म, और फिर ये वाली टर्म, और फिर ज़ीरो। ये हमारे पास एक इक्वेशन बनकर आई। और अब मुझे ये जानना है, पहला स्टेप, पहला स्टेप आपको ये जानना है कि इसका डिटर्मिनेंट, इसका डिटर्मिनेंट जीरो आया या नहीं आया। और अगर डिटर्मिनेंट जीरो आया तो, तो मैं आंख बंद करके पहले ऑप्शन टिक मार दूंगा, जो पहला ऑप्शन था अपने पास पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस का। लेकिन अगर डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं निकल कर आया, निकल जीरो के इक्वल नहीं आया, तो फिर मुझे आगे चेक करना पड़ेगा भाई, और वो आगे चेक हो सकता है पैराबोला, एलिप्स और हाइपरबोला। चलो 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 चलो, उसके लिए मुझे क्या क्या चाहिए, उसके लिए मुझे चाहिए A B C F G H. तो ए की वैल्यू कितनी है मुझे बता दो, वन, है ना। बी की वैल्यू कितनी है मेरे पास, वन, है ना। सी की वैल्यू कितनी है मेरे पास, फोर, है ना। एफ की वैल्यू, एफ कौन होता है, two g x plus two f y, तो एफ वाले कोफिशिएंट, वाई वाले कोफिशिएंट्स, वाई के कंपेयर करो टू एफ और यहाँ पे माइनस टू, तो two f is equal to minus two, तो वाई एफ की वैल्यू कितनी होगी, माइनस वन। अरे ये सब चीजें कर चुके हो, सर्कल में कितनी बार किया था हमने, जी एफ सी निकाले थे। सिंपल सी, अगर मैं तो वाई के कोफिशिएंट कौन है, टू एफ, यहाँ पे वाई कोफिशिएंट क्या है, माइनस टू, तो टू एफ को माइनस टू के इक्वल पुट करो तो एफ इज इक्वल टू क्या निकल कर आ गया, माइनस वन, वही तो मैंने लिखा। और एफ जी की बात करते हैं जरा, तो जी कौन है, एक्स वाले कोफिशिएंट, तो टू जी को कंपेयर करो माइनस टू से, तो two g is equal to minus two, again g is equal to minus one निकल कर आ गया। बच्चा एच, टू एच को कंपेयर कर दो माइनस टू से, two h is equal to minus two, तो एच भी माइनस वन, ओहो सब कुछ minus one one minus one आ रहा है। चलो अच्छी बात है, देख लेते हैं। अगर मेरे पास F G H minus one minus one minus one निकल कर आ रहा है तो सिंप्लीफाई कर देते हैं। अब देखो पहले वो किया स्टेप, समझ रहे हो ना कैसे कैसे कर रहा हूँ, पहले वो, फिर ये, फिर उठा के मैंने वैल्यू यहाँ डाल दी, put in equation number one, ये इक्वेशन नंबर वन थी, फिर मैं सोल्व कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं ये वाला पार्ट मिटा दे रहा हूँ क्योंकि मेरे पास स्पेस कम है, मिटा दूँ ये वाला पार्ट, प्लीज़ आप वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिएगा।
तो बोला जैसे आपने डाला तो डिटर्मिनेंट निकाल देते हैं, और डिटर्मिनेंट में हम जानते हैं कि कौन कहाँ पर आएगा। A B C F G H, A, A कौन है? One one four, F G H, minus one minus one minus one. इसका सिमेट्री माइनस वन यहाँ पे तो यहाँ पे भी, माइनस वन यहाँ पे तो यहाँ पे भी, ये यहाँ पे तो यहाँ पे भी। डिटर्मिनेंट निकालो चलो। सो वैसे तो मैं इसको बाई प्रॉपर्टी से भी सोल्व कर सकता हूँ, लेकिन अभी आप लोगों ने प्रॉपर्टीज पढ़ नहीं रखी है, शायद पढ़ ली होगी, है ना। मैं इसको ऐड कर दूंगा, वन माइनस वन जीरो बन जाएगा, हो जाएगा सोल्व। चलो कोई बात नहीं, हम ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें भी। तो वन को मल्टीप्लाई करेंगे पहले फोर माइनस वन, है ना, फोर माइनस तो वन बन गया ना प्लस का, फिर माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, ये छोड़ो ये छोड़ो, माइनस फोर और फिर दोबारा माइनस वन और फिर माइनस वन हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे आया, छोड़ो छोड़ो, one plus one, one plus one, है ना, माइनस माइनस प्लस वन, ठीक है। तो तीन माइनस पाँच और दो माइनस का दो, तो कितना बन गया, तो हमारे पास कितना बन गया ये माइनस का चार, तीन में से पाँच गया माइनस दो माइनस चार। यस, मतलब ये जीरो के इक्वल नहीं आ रहा, मतलब ये जीरो के इक्वल नहीं आ रहा, मतलब समझ में आ गया कि ये नॉन डिजनरेट CONIC SECTION बनेगा। मतलब जो ऑप्शन नंबर ए था स्ट्रेट लाइन, वो तो बनने वाली नहीं है। अब या तो ये बनेगा सर्कल, या बनेगा पैराबोला, या बनेगा एलिप्स, और या बनेगा हाइपरबोला, वो भी रेक्टेंगुलर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है हाइपरबोला में। तो अब मुझे निकालना पड़ेगा H square minus A B, और जैसे ही मैं H square minus A B निकालूंगा मेरा सारा काम खत्म हो जाएगा। चलो निकाल देते हैं, H square minus A B निकाल दो। चलो what is the H square, H कौन है, माइनस वन, माइनस वन का square, A B, A into B, one into one, one into one, one, और वन में से वन गया तो क्या आ गया, ओ हो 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 हो, डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं आया, but H square minus A B zero के इक्वल आ गया। और अगर ऐसा होता है तो आप जानते हो कि ये इक्वेशन किसकी बनने वाली है, कौन सा बोला, पैराबोला बनने वाली है। Yes, this is the equation of our parabola. और ये क्वेश्चन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। इसका ऑप्शन टिक कर देना, मतलब कि ये जो कोऑर्डिनेट्स लिखे हुए थे पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट्स, ये हमारे पास पैराबोला के कोऑर्डिनेट्स लिखे हुए थे। तो इक्वेशन इज व्हाट, पैराबोला। समझ में आया या नहीं, प्लीज़ आप इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और लिखिएगा, ठीक है, समझ में आया या नहीं है। प्लीज़ आप लोग कमेंट कीजिए, किया कीजिए। अच्छा आधे बच्चों के समझ में नहीं आते कि बात समझ में आ रही नहीं है। तब तक मैं पानी पी लेता हूँ, तब तक आप लिखिएगा आराम से।
ठीक है, हो गया नोट, हो गया नोट। तो काफ़ी आज की क्लास में इतना ही करते हैं हम, क्योंकि हमारे कुछ अब एक टॉपिक और बचा हुआ बस, General Equation of using, uh, General Equation using standard equations, और उसके बाद कुछ नहीं बचता हमारा, बस ये लास्ट टॉपिक बचा हुआ हमारा, इसको हम नेक्स्ट क्लास में कवर कर देंगे और उसको खत्म हो जाएगा लास्ट क्लास में, शायद क्लास एक घंटे की हो सकती है हमारी। और ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में हम अपने चैप्टर खत्म कर देंगे, फिर उसके बाद कोई नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और बिंदास रहिए। ठीक है, बाय बाय।